हेलो दोस्तों, Meena kitchen food चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं भिंडी का भरवा। भिंडी का भरवा बनाने के लिए दोस्तों मैंने कुछ भिंडी ताज़ी और हरी ले ली है, जिसको मैं पान दो तीन पानी से अच्छी तरह से धो लूँगी। ये देखिए मैंने एक डोंगे पे भिंडी को रख दिया है और अच्छे से पानी डाल दिया है और अच्छी प्रकार से इसको धो लेती हूँ। अब ये देखिए मेरी भिंडी धुल गई और अब मैं इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। और ये भिंडी मेरी देखिए कितनी अच्छी हैं, कितनी सुंदर दिख रही हैं दोस्तों। और भिंडी का भरवा बहुत ही अच्छा लगता है, खाने में टेस्टफुल लगता है। और इसे हम किसी के साथ भी खा सकते हैं, पूड़ी, पराठा, दाल, चावल किसी के साथ खा सकते हैं। और देखिए दोस्तों मैंने इसको रख दिया है एक प्लेट में और मैं इसको भिंडी को थोड़ा सा काट लेती हूँ, इसका सिरा काट देती हूँ, नीचे का हिस्सा काट देती हूँ और इसे बीच से इस तरह से चाक कर देती हूँ, कट कर दूँगी। ये मसाला भरने के लिए इसमें हम मसाला भरेंगे और इसको देख भी लें कि अंदर कोई सड़ा ना हो, ख़राब ना हो, तो इसे मैं कट कर कर अच्छी तरह से साफ़ करके ऊपर नीचे और इसको बढ़िया से रख दूँगी। दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो लाइक करना मत भूलिएगा। और दोस्तों ये देखिए मैं इसे बीच से कट कट करके अच्छी तरह से रख दूंगी, लेकिन इसको पूरी तरह से अलग नहीं करना है, बस इसे बीच में चॉक कर देना है, जिसे मैं कर करके एक प्लेट में रख रही हूँ। और ये देखिए दोस्तों, और अब हमारी भिंडी पूरी तरह से मैंने इसको कट करके रख दिया है। अब हमें भिंडी में भरने के लिए मसाले मिक्स कर लेते हैं। एक चम्मच Haldi पाउडर, एक चम्मच लाल Mirch powder, एक चम्मच Dhaniya powder, एक आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच Amchoor powder. नमक हम अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे और हम सारे मसालों को मिक्स कर लेते हैं भिंडी में भरने के लिए।
हो गया है ना।
और अब मैं इसे, इस मसाले को जो मैंने कट करके भिंडी रखी है बीच से चौक करके, तो उसमें मैं इस तर, इस तरीके से भर दूंगी दोस्तों। ये देखिए थोड़ा थोड़ा इसके अंदर मैं भरती जाऊंगी, सारे भिंडियों में मसालों को अच्छी तरह से भर दूंगी।
मैंने कढ़ाई गैस पे चढ़ा दिया है और राई का डाल दिया है तेल, सरसों का। और सरसों का तेल मेरा जब गर्म हो गया है तो मैं उसमें डाल देती हूँ वही भिंडी जिसको मैंने अच्छी तरह से भर के तैयार किया है। तो मैंने इसको कढ़ाई में डाल दिया और मैं इसे आराम से धीरे धीरे चला चला के फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने भिंडी को डाल दिया कढ़ाई में और धीरे धीरे इसको सेट कर दी, कर देती हूँ कढ़ाई में और ये फ्लेम को कर देती हूँ धीमा और लगा देती हूँ ढक्कन। और ये आराम से धीरे धीरे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढक्कन के अंदर पकते रहेंगे। और हमारी भिंडी अंदर अच्छी तरह से पक रही है और ये पाँच मिनट का समय हमारा पूरा हो गया है। मैंने ढक्कन को निकाल दिया है और निकालने के बाद मैं देख लेती हूँ कि हमारे भिंडियों की क्या कंडीशन है। और ये देखिए हमारी भिंडी पाँच मिनट के बाद दोस्तों इस तरह की दिख रही है। तो मैं इसको फिर धीरे धीरे थोड़ा सा उलट पलट कर देती हूँ और चला देती हूँ जिससे ये जलने ना पाएँ और अच्छी तरह से हर भिंडी जो है अच्छी तरह से सिझ जाए। ये देखिए ये देखिए दोस्तों इस तरह से धीरे धीरे इसको इधर से उधर उलट पलट कर देना चाहिए। और मैं इसे पाँच मिनट के लिए फिर लगा देती हूँ ढक्कन। और फिर देखिए मेरा पाँच मिनट का समय पूरा हो गया है और मैं इसे फिर से पलट देती हूँ। अब मैं पूरी तरह से दोस्तों इसको पूरी तरह से पलट दे, नीचे वाला हिस्सा ऊपर कर देती हूँ। ये देखिए इस तरह से पलट दें जिससे ऊपरी हिस्सा नीचे हो जाए और नीचे वाला हिस्सा ऊपर आ जाए और जिससे कि दोनों तरफ भिंडी अच्छी तरह से सिक जाए। ये देखिए कितने खूबसूरत दिख रहे हैं ये bharwa bhindi. ये देखिए इसी तरह से हम हर भिंडी को दोस्तों पलट देंगे जिससे दोनों तरफ हमारी भिंडी अच्छी तरह से सिक जाए। ये देखिए एक बार दो, दोस्तों ज़रूर इस तरीके से bharwa bhindi अपने घर पे बनाइएगा और कमेंट बॉक्स में जाके ये ज़रूर बताइएगा दोस्तों जब आपने इस तरह से भिंडी बनाई bharwa bhindi तो आपको इसका स्वाद कैसा लगा और उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए कितने अच्छे ब्राउन कलर के हो गए हैं दोस्तों। धीरे धीरे लो फ्लेम पे इसको सेकें जिससे इसके मसाले जो हैं अंदर अच्छी तरह से सिक जाएं और हमारी भिंडी भी अच्छे तरह से ब्राउन कलर की हो गई है और बहुत ये खाने में टेस्टी होते हैं। और इसे दोस्तों हम किसी भी चीज़ के साथ, पराठा, पूड़ी, दाल, चावल के साथ खा सकते हैं दोस्तों। और यदि हम कहीं जा रहे हैं सफ़र में तो हम इसको लेके भी जा सकते हैं टिफ़िन में। तो एक बार दोस्तों इस तरह से आप ज़रूर इस भिंडी को बनाइएगा तो फिर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए दोस्तों, इसको मैं, हमारी भिंडी पूरी तरह से तैयार हो गई और इसको मैं आपको एक प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ कि ये किस तरह से बनके तैयार हुई है। हर भिंडी अच्छी तरह से तल गई है, फ्राई हो गई है और लो फ्लेम पे अच्छी तरह सिक गई है। और तेल भी देखिए कितना अच्छा माफिक का तेल डला हुआ है। ये देखिए दोस्तों कितने खूबसूरत लग रहे हैं।
आपको ये रेसिपी हमारी पसंद आती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।